तो आज के वीडियो में जो मैंने एक एमेजॉन से हेलमेट के लिए एक लाइट मंगवाया था तो वह आ चुका है और मैंने इस्टल भी कर दिया हुआ है तो उसको मैंने दो-तीन बार यूजबी किया है तो काफी अच्छा रहा है काफी आई-कैची लग रहा है सब लोगों क रोड पर अट्रेक्शन भी ज्यादा मिल रहा है इसलाइट को लेकिन एक है कि यह रात के समय ही अपको अच्छा लगेगा दिन में उतना यह नहीं है तो इस तरह से कुछ यह दो स्ट्रिप्स यहां पर आई हुई हमारे पास यह और यह और साथ में एक रिमोट कंट्रोल मि अला उसका ही है पुरा निकाल के ऐसे चिपका दिया है आप उपर नीचे किसी भी तरह कहां पर भी लगा सकते हो जैसा आपका हेलमेट का वगेरे का डिजाइन होता है उस तरह से आपको यह लगाना है तो मैंने यहां पर लगा दिया है यहां पीछे थोड़ा जुगाड कि हुआ है मैंने इस तरह से दोनों का वायर यहां पर यहां पर दो कनेक्टर है वो दोनों कनेक्टर का एक वायर बन रहा है तो उसको मैंने यहां पर नीचे इसके नीचे पूरा दबा के यहां पर ऐसा only यह कनेक्टर बाहर निकला है उस तरह से यह connector में यह हमारा दूसरा यह है जो connector है जो remote में जाता है उसको इस तरह से यहाँ पर fix करना है तो यह fix हो गया काफी easy है और ऐसे यहाँ remote में से प्रेस करोगे बटन तो कुछ इस तरह से light आपका शुरू हो जाएगा तो काफी bright है night vision भी मैं आपको दिखाऊंगा इसका उस तरह से pattern भी आप change कर सकते हो इस तरह remote में एक बार प्रेस करोगे जो कुछ इस तरह से pattern होगा और एक और pattern है यह वाला काफी अच्छा लग रहा है काफी unique लगेगा किसी और के पास तो यह होगा नहीं तो और एक बार और प्रेस करोगे तो यह बंद हो जाएगा काफी अच्छा है लेकिन अगर आप daily routine में use करते हो helmet तो उस पर मत लगाईएगा क्योंकि यह थोड़ा बिगड जाएगा थोड़ा धूल मिटी लगेगा इसलिए जब भी राइड पर जाते हो तो उस तरह के helmet पर आप लगाओ इसको काफी अच्छा लगेगा और यह हमारा बिगडा हुआ है यह और यहाँ पर बहुत याद आती है मुझे गोप्रो की शाइद आप लोगों को नहीं पता होगा जो लोग मुझे instagram पर follow करते हैं उनको पता है कि मेरा गोप्रो कहीं पर गिर गया है तो गिर गया है या फिर निकाल दिया है किसीने पता न तो रास्ते में कहीं सायद गिर गया है तो मैंने बहुत जगों पर पुछा है पुलिस में भी कुछ तो नहीं किया है लेकिन उन लोगों को बताया था कि यहां पर ऐसा कुछ गिरा है तो इसी को कुछ मिला नहीं था तो I really miss my GoPro GoPro के मीना मैं बहुत ही अधूरा हूँ तो कि इसे राइड वगेरा करते हैं तो वहाँ पे GoPro की तो जरूरत पड़ती है तो फिलाल तो अभी बहुत मेहनत से लाया हुआ था मैं वो GoPro अभी दूसरी बार लेना पड़ेगा ऐसा लग रहा है ओप सो जल्दी से सब कुछ अच्छा हो जाए तो आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेर कीजिए लाइक कीजिए लाकि मुझे को आपका सपोर्ट मिलता रहे थैंक यू ये और भी नया चीज हमने लिया हुआ है तो नई नई चीज़े हम लेते रहते हैं हो गए तो बहुत पुराने हो गए थे इसके लिए फोक्योट केक नए एंग्लोज हमने लिये हुए यहां लोकल सॉप्षे ही लिये हुए इसको ऑनलाइन नहीं मंगवाया है देख सकते हो काफी अच्छी क्वालिटी के है और एट्रेक्टिव भी है यहां पे जो वाइट बेग्राउंड में है वो पूरा थोड़ा बेग्राउंड नोईस आपको आ रहा होगा थोड़ा एक्जेस कीजिएगा इस तरह से कुछ काफी अच्छा है फिटिंग्स वागेरा काफी अच्छा है इसका और प्राइजिंग भी काफी अच्छी होती है इसको क्योंके एंड ग्लाउज लीजिए या फिर कुछ भी प्रोड़क्स लीजिए आप देख सकते हो काफी अच्छा लग रहा है तो जब भी राइड कीजिए तभी हैंड ग्लाउज हेलमेट्स और सिफ्टी गिर्स का यूज कीजिए तकि आप जब भी गीरो तो आपको चोट वगेरा लगती तो है लेकिन थोड़ी कम लगेगी एक दम ब्राइट दिख रहा है हेलमेट तो काफी आई कैची लग रहा है अब देख सकते हो कि अगर हेलमेट पर ऐसा लाइट बहुत ही कम लोग यह से यूज करते हैं तो काफी यूनिक रहेगा अगर आप ऐसा लाइट लेते हो बहुत अच्छा लग रहा है और एक और पै ऐसा लग रहा होगा यह रे बाप रे यह क्या जह रहा है बाइक पर गोश्ट राइडर जैसा यह देखिए एक दम फटा-फट से ब्लिंकर जैसा हो रहा है हमारे काफी अच्छा है मैंने बताया था आपको कि नाइट में तो और भी ज्यादा यह खुबसूरत लग रहा है काफी अच्छा प्रोड़क्ट यहां पर अमेजोन की तरप से बेस्ट प्रोड़क्ट फॉर राइडर उतना क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है रिमोट वगेरे का बाकी काफी अच्छा लाइट काफी अच्छा है ब्राइट है अगर आपको पर्चेस करना है तो आप कर सकते हो एमेजोन से तो कैसा लगा आज का हमारा वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रू कर दिगा दोस्तों कर आदो चानल को सब्स्राइब करना ना भूले तो चले मिलते रहेंग आप आपकोईसरे कान यहीं में तप्तकेले बहाड़के स्पाइब